आज जो हमारे गेस्ट है याँ पर पीशे बैक स्टेज पर उनको किसी भी तरह के कोई भी इंट्रोडक्शन की जरुवत नहीं है आप सब लोग उनको बहुत अच्छे से जानते हैं और उनको बहुत प्यार करते हैं प्लीज गेविन अनरजडिक इन वहां वेलकम तो वन अनली दोक्टर भिकास दिवियकिर्थी सर्थ नहीं चाहते हैं नहीं चाहते हैं मैं सबसे पले आपको धन्यवाद देना चाहता हूं जाने के लिए क्योंकि जब से मैंने सीरीज शुरू करी है तब से हमारे कमेंट सेक्षिन में कोई भी एक भी ऐसा वीडियो नहीं है जहां पर आपका नाम ना दिखा हूं कई बार मुझे ऐसा लगता है देख करके कमेंट सेक्षिन को कि यह मैं अपने चैनल पर हूं यह आपके चैनल पर हूं मैं सोचल मीडिया पर बहुत कम एक्टिव रहता हूं तो मुझे एडिया नहीं था इस बात का पर मैं थैंक्फूल हूं कि अपने बुलाया इस लाइक समझा कि मैं यहाँ पर रहा हूं सर प्यार बहुत करते हैं बच्छे आपको मतलब इतना प्यार है जिसकी कोई हद नहीं है मैं ठीक कह रहा हूं गलत कह रहा हूं अप यह सो अब आप लोग जो चाहे जैसे चाहे इनसे क्वेशिन से पूच सकते हैं सर लाइफ में जब भी कोई सिचुएशन आती है कि जिसमें दो रासते एक प्रैक्टिकल और एक इमोशनल तो बैलेंस ओट कैसे करना है इमोशनल और प्रैक्टिकल में हमेशा विरूध नहीं होता है कभी-कभी साथ भी चल सकता है और सिर्फ emotional कुछ नहीं होता, सिर्फ practical कुछ नहीं होता, proportion का difference होता है, जब emotions आपके दिमाग पर बहुत हवी हों, तो फैसला करने से बचना चाहिए, especially बड़ा फैसला, छोटा तो ठीक है, कि आपके दोस्त ने काया कि दोस्त ने एक फिल्म इखेगा मिरे साथ, आप emotional हो जाके तो मुझसे प्यार नहीं करते है, शादी नहीं कर सकते हैं मुझसे, और अमने शादी करने हैं, ये ठीक नहीं है, सिर्फ emotions में आके बहुत बड़ा फैसला मत कीजिए, चाहे वो career का हो, चाहे partner का हो, चाहे कोई भी फैसला हो, practical इतना नहीं हो जाना है कि आप machine, robot या पत्थर बन जाएं, क्योंकि आप कितले भी successful हो, यदि आप emotionally successful नहीं है, emotionally stable नहीं है, emotionally well-being के state में नहीं है, तो आपके success किसी काम के नहीं है, एकदम meaningless है, so the success in totality needs emotional happiness, emotional stability as well, इसलिए emotions को courage करके जिएंगे, तो शायद कुछ achievements बड़ी हो जाएं, पर वो किसी काम के नहीं है, कि येवल emotions पे चलेंगे, तो हो सकते हैं, कि achievement जिएदा होना पाएं, तो balance की बात, और सबसे अच्छा तरीक है, जब बहुत emotions हो, intensity बहुत ज्यादा हो, सिर्फ एक तरीका में जो अपनाता हूँ, उस क्षण में फैसला नहीं करना है, कुछ भी हो, कोई कितना भी pressurelize करे, सिर्फ इतने बोलिए, कि मैं 24 हंटे बाद बताओं आपको, थोड़ा सोचूंगा इस बाद में, और यदि आपने उस moment से खुद को बाहर निकाल लिया, तो फिर आप detached होके देख पाएंगे, और फोड़ा सा practical element भी रहे, emotional element भी रहे, वो फैसले सबसे अच्छे रहेंगे life के लिए, मैं आ हमारी society में लड़की उचे पद पे हो, लड़का ना सफल हुआ हो, तो बड़ा मुश्किल है, society में, उनको शायद दिक्कत नहीं है, अब लड़की practical नहीं है कि मैं तुम से शादी करूँ, यह कह कि अगर हट जाती है, तो शादी करती है किसी ऐसे व्यक्तित से जो बहुत तो रह नहीं सकते है ठीक से, और मैं ऐसे कई लोगों को जानता हूं जो आई-एस बने, आई-पेस बने, जिनको करोड़ो रुपए के दहेस के offers आए, साफ ठुकरा के कहा कि मैं जिन्दगी एक ही व्यक्तित साथ गुजार सकता हूं, जो मेरे साथ है, और हैं, बहुत कि इसने प्रैक्टिकल फैसा नहीं किया, इमोशनल फैसला किया, पर अल्टिमेटली किस जिसकी वैल्यू क्या है, आपकी लाइफ बहतर हो, कि यूट्यूब पे जिसके एक लाग भी सबस्क्राइबर्स होते हैं, वो मोनिटाइज करता है, एक लाग जब मिनिमम हो सकता है, इनकी जैसी ख्याती है, उस लेबल पर महीने में कोई 5-10 करोड भी कमाना से है, तो कमा सकता है राम से, इस यूट्यूब चैनल से, तो मैंने पूछा कि वो कौन सी चीज है, जो आपको इतना मजबूत बनाती है, कि आप नहीं सरास्थे पर जाते हैं, मैं वो जानने में इं भाई, बहन, दोस, जो प्रीमी प्रीमी का है, उनके इमोशन से खेलने लगो, इतना प्रैक्टिकल का भी मत होना, इतना इमोशनल मत होना कोई आपको बेवकूब बना सके, बाद बाद पर बेवकूब बनाता रहे, और बैलेंस, जिन्दगी जो है न वो मध्यमार्ग में है जिन्दगी एक्ष्ट्रीम पे नहीं है, मध्यमें है, तो प्रैक्टिकल और इमोशन का बैलेंस रखी, लाइफ बढ़िया होगी आपने सर इसने अच्छे से एक्स्पेंड किया, मेरे पास में कुछ हाई नहीं बोलने के लिए, यूशुली मेरे पास में कुछ होता है, आइड करते के लिए, लेकिन आपने पूरा ही उसका ऐसा निचोड निकाल दिया आपने यूट्यूब पर इतना बोला कि ससी मैं नहीं बचा हो आपके पास है, छे साथ साल पहले के बात है, मेरे एक स्टुडेंट थी जो सुसाइडल टेंडेंसी की शिकारती उस समय, उसके घर में कुछ ऐसी ट्रेजडी उसके मदर के डथ होई थी, और एक ऐसी कि मैं कैसे मैंनेज करूँ और मुझे मोटिवेशन की ऐसी जान करी उस समय तो बिल्कुर नहीं थी, बाद में थोड़ा बहुत पढ़ा, तो मैंने उससे कहा कि अच्छा तुम घर जाओ, मैं कुछ देखता हूँ, फिर मैं घर गया, नेट पर सर्च करना शूरू किया, करते मैं ध्यान है कि मैंने उसको वीडियो का लिंक भेजा, मैंने का देखो, जिंदगी अपने रास्ते पर चलेगी, ठीक हो जाएगी, जब जब मूड ऐसा हो, बहुत डिप्रेसिंग हो, सुसाइडल मन करे, उस समय वीडियो देखना ध्यान से, और कम से कम उस बुरे फेस से ब पर आप ने बहुत बहुत के दीजिन हाँ, आप निने बहुत बढ़ी बात है- नहीं-काई बच़ों की जान बचाही हो गी आपने दरूर जरूर जो वह एक मोमें होता है, औस मोमेंट में कोई है बुले लोग बच जाते हैं, रूह मोमेंट ऐसे से क्रों में बचा लिगि मुझे बस आपसे यह जाना मैं हर मतलब एपरीडे एट से टेन आवर में पढ़ाई करती हूँ बट मुझे कभी अभी बहुत दीमोटिवेशन आजाता है कि होगा नहीं होगा क्या होगा पता नहीं पेखी दीमोटिवेशन अगर आपको दिन भर में एक घंटे आता है नहीं सर आलमोस टाम पढ़ाई करने के बाद दो तीन चार दिन के बाद ही होता है अगर महिने में चार पांच बार आता है और एक एक दिन के लिए आता है तो इसका मतलब आप एदम ठीक है अगर कोई वेक्टी आपको ये कहे कि मुझे डी मोटिवेशन कभी नहीं होता तो उसको इलाज की जरूत है क्योंकि जब आप अपने से बहतर वेक्टी को देखेंगे आपको थोड़ा सा इंफिरियोर्टी कमप्लेक्स आएगा डी मोटिवेशन आएगा जब आप अपने से कमजोर को देखेंगे आपको सुपिरियोर्टी कमप्लेक्स आएगा थोड़ा सा मोटिवेशन ज्यादा हो जाएगा जिस दिन टार्गेट पूरा हो जाएगा मोटिवेशन आजाएगा जिस दिन टार्गेट पूरा नहीं होगा डी मोटिवेशन आएगा जिस दिन टेस्ट में आपके मार्क सचे हैंगे आप मोटिवेशन के साथ लोटेंगे जिस दिन खराब हैंगे डी मोटिवेशन होगा लेकिन ध्यान रखी जिस दिन आप मोटिवेटेड हैं उस दिन आप वजह बन गए कईयों के डी मोटिवेशन की लगातर मोटिवेटिड होना एक mental illness के निशानी है और लगातर demotivated होना depression के निशानी है इन दोनों से बचना है तो demotivation की बहुत हाइप है इतनी हाइप की ज़रूत नहीं है थोड़ा बहुत हो, enjoy की जिए उसको या trauma center चला जाता हूं देखने के लिए trauma center में जाके एक घंटा बैठके आजएए motivation आजाएगा और शम्चान घ्याट में जाके देख लीजिए कि हम जैसे हमसे कम उमरे के लोग वहां जल रहे होते हैं तो लगते हम जंदतों है अगर मैं थोड़ा सा cognitive level बर बात करूँ एक बहुत बड़ा psychologist हुआ उसका नाम है brain tano तभी search कीजिएगा उसको brain tano ने human consciousness को study किया और उसने ये बताया कि human consciousness की basic nature है कि जो हमारे पास है वो हमें नजर नहीं आता जो नहीं है वो नजर आता है तो the consciousness of lacking something is the nature of human consciousness इसलिए इसी बात को एक शेर में बहुत पसिद्ध शेर में कहा गया है दुनिया जिसे कहते हैं जादू का खिलोना है मिल गया सो मिटी है नहीं मिला वो सोना है तो जो आपको नहीं मिलेगा ना हमेशा बड़ा होके देखेगा जो मिलेगा छोटा हो जाएगा तो इमानदर ही इसमें है कि जब-जब demotivation और depression होए कागज लेके बैढ़ जाएगे और एक तरफ लिखे मेरी जिंदगी में ऐसा क्या-क्या है जो दूसरों के पास नहीं है पेज भर जाएगा पूरा तो जो है उस पे ध्यान देजिए और enjoy की जिए मेरा question है कि आशल बहुत लुग बोलते ही education system वारा पुराना हो गया है और बहुत लुग बोलते ही इसे change हरना चाहिए और ये सारी चीज़े बहुत पुरानी हो रही है जो हम अभी currently पढ़ रहे है तो इस पे आप तो opinion क्या है education system में तो बहुत major changes की ज़रूत है और ये बात भारत सरकार ने accept भी की है नई policy भी लेके आए है मुझे लगता है कि कई levels पर देखना है सबसे पहले तो ये define करना ज़रूरी है कि education का purpose है क्या क्या purpose के बहुत नौकरी लेना है एक job मिल जए वही purpose है मैं उससे agree नी करता हूँ मेरी राए में education का basic purpose है कि एक homo sapiens एक एक इनसान बन जाए सोच ना आ जाए उसको समझ ना आ जाए कोई राजनेता या धर्म गरू उसको गज़ा ना बना सके बेवकुफ ना बना सके उसे इतने समझ हो कि वो चीज़ों को factually, objectively समझ सके तर्क कर सके, बहस कर सके और अगर तर्क और बहस में सामने के तर्क ठीक है तो उनको accept भी कर सके इतना भी number भी रहे बेसिकली personality grooming का process education है वो cable नौकरी का मामला नहीं है पहली गलती तब होती है जब हम उसो cable नौकरी का मामला मान लेते है मैंने नौकरी ज़रूरी है ऐसा नहीं की ज़रूरी नहीं है लेकिन वो सिर्फ वो उसका purpose नहीं होना चाहिए secondly, कई ऐसी चीज़ी जैसे बहुत विस्तार में तो बहुत जा सकते जैसे एक बहुत चोटी बात है sex education हमारे society में ये इतनी ज़रूरी चीज़ है school में जो adolescence की एज की लोग है 12, 13, 14 की एज की लोग है उनको वो सब चीज़ें बताएं ताकि गलत sources से information ना मिले कोई गलती ना कर बैठे health education के रूप में हो उनको सारी चीज़ें पता हूँ ठीक हाथों से पता हूँ ठीक तरीके से पता हूँ फिर मेरा ख्याल है कि जैसे IIT में अब तो होने लगा है पहले कहा था कि हम technology centric education पर ज़्यादा फोकस करते थे कि आपने machine को समझ लिया तकनीक को समझ लिया हो गया political science, sociology पढ़ता है उसको coding का C भी नहीं आता technology बिल्कुल नहीं आती है उसको उसको MS Excel भी नहीं पता क्या होता है technology बारा सिफ technology पढ़ता है वो human brain को नहीं पढ़ना चाहरा society को नहीं पढ़ना चाहरा क्यों नहीं एक ऐसी शिक्षा हो जिसमें एक integrated approach हो holistic approach हो कि हम खुद ताय कर सके कि किसकी से एरिया में ज्यादा जाना है और एक basic understanding हर चीज़ की हो तो basic तीन फार्मोले माने जाते हैं एक universalization of primary education है कि दसवी प्लासर के शिक्षा हर बच्चे को मिले ठीक से मिले vocationalization of secondary education यानि 11-12 की पढ़ाई का purpose है कि बच्चा ये समझ पाए कि उसको जिन्दगी में आगे कहां जाना है और फिर जो higher education है वो सब को करने की ज़रूत महीं होने चाहिए वो शौक पूरा करने के लिए नहीं है वो शादी का waiting room नहीं है वो उसके लिए है जिस तो सच में आगे पढ़ना है वो उतना पढ़े subject choose करे और फिर उसमें गहराई से research करे तक डेवलोपेंट के रास्ते पर बढ़ें हम education के मामलें बहुत बुरी सिती में है मैं तो जिस उमर में हूँ मेरा अब तो purpose भी ये बन गया है कि अब मैं उसी पर कुछ क्राम करो एक university शुरू करने की योज़ना मेरे मन में है इनसे मैंने share भी किया था और मैं जिस तरह का विश्विद्याले सोचता हूँ वो नौकरी देने के पीछे पागल नहीं होगा वो homo sapiens sapiens को काइदे का इनसान बनाने की कोशिश करेगा नौकरी तो उसका एक पार्ट है मैंने अब जितने भी सफल लोगों को देखेंगे जंगली जैसे मैं नहीं से पूछा ये जिस फिल्ड में सफल है इनका जो करियर है अगर मैं इसको छोड़ भी दू तो अधरवाइस विजुन का करियर है वो उस विशे से जुड़ा हुवा नहीं है जो इन्होंने पढ़ा है गर्जुवेशन में मेरा भी नहीं है आम तोर पर किसी का भी नहीं है 90% लोगों को मैं देखता हूँ जो सक्सेस्फुल है उनकी ग्रेजुवेशन के सब्जेक्ट में और लाइफ की फील्ड में कोई लिंक नहीं है तो बेसिक परपस क्या है वो स्मार्टनेस बाहर आ जाए ग्रूमिंग हो जाए इंटलिजेंस है इमोशन इंटलिजेंस है वो सब जो टूल्स है वो उस बच्चे को सीखने को मिल जाए ताकि फिर वो जिन्दगी को फेस कर सके इनोवेट कर सके नए रास्ते नी काल सके हजार रास्ते दुनिया में होते है तो सच बात है कि काफी चेंजिस की जरूत है और आप और हम मिलके करेंगे चेंजिस अगर देखा जाए तो मैंने बहुत जादा कुछ नहीं किया है अपनी लाइफ में बट मेरे स्टैंट पॉइंट से अगर आप देखो कि कि एजुकेशन क्या है तो एजुकेशन का सबसे गोल को अपने परपस को या जो भी आप करना चाहते है उसको अचीव कर सकते हो एजुकेशन का सबसे बड़ा गोल ये होना चाहिए और वो ही मेरी कोशिश है अपने इंसेशन के थुरू करने की कि एक इनसान का दिमाग खुल जाए उसके दिमाग में एक possibility mindset आ जाए ना कि एक limited mindset हो कि बस ये हो गया तो बहुत है अब problem क्या है ये जो limited mindset है ये बहुत लोगों का है करोड़ों लोगों का है तो वहाँ पे competition भी बहुत है possibility mindset जबकि देखा जाए तो ज़्यादा interesting है लेकि बहुत कम लोगों का है मना ये है कि मैं crack नहीं कर पाया there has to be a way ये education काम अगर कर दे तो real education हो गई हमारी मतलब है कि इनसान को जब Thomas Edison बल्ब के आविश्यर में लगा हुआ था हजार बार फैल हुआ तो किसने उससे पूछा कि ये तुम बार बार करते होता तो है नी हर failure के बाद मैं जानता हूँ कि बल्ब इस तरीके से भी नहीं बन सकता हूँ और अब मैं हजार तरीके जानता हूँ कि इन तरीकों से नहीं बनेगा और उसके बाद वो तरीका इजाद हुआ जिससे बना education से एक इनसान का दिमाग इतना खुल जाए कि सबसे पहली चीज़ तो उसको ये समझ आए कि मैं कुछ भी नहीं जानता हूँ education must be such कि वो lifelong आपका questioning mind बना ही रहे है कि आप कहीं भी हो कुछ भी कर रहे हो आपके दिमाग में questions चले questions related to the problems जो भी आप काम कर रहे हो वो क्या है ultimately problem solving है तभी उस काम में value है अगर किसी की कोई problem ही नहीं solve कर रहे हो तो उसमें value कहाँ add हो रही है और value नहीं add होगी तो आपको पैसा कैसे मिलेगा फिर चाहे job उचाहे business हो so the idea is कि आपका दिमाग ये चलना चाहिए अच्छे ही problem है ना पहले तो मुझे नहीं पता है कि इसको solve कैसे करना है क्योंकि अगर आपको पहले से ही पता है तो आपको वो ही पता है जिस तरह से वो problem solve होती आई that may not be relevant in today's context but still आप उसको उसी तरह से solve करोगे जिस तरह से सब कर रहे है महाँ पर competition है फिर आप कहोगे कि कुछ हो नहीं रहा है so the idea is कि पहले तो ये problem है जो मुझे अच्छे से समझ आई मैंने इस पर focus किया अब इसको solve करने के infinite तरीके है एक रास्ता नहीं है बहुत चारे रास्ते हैं मुझे पता नहीं है this is the goal of education कि मुझे नहीं पता है it must not be static जैसे मैंने देखा है बहुत लोगों को जो मुझे मिलते हैं कुछ लोग है उसमें से जो जैसे मैं सर से मिला अभी आफ कैमरा हम लोग बैठे हुए थे discussion कर रहे थे तो it was a great experience आपके साथ में बैठ करके जिस तरह से जिस ठहराव से सर बात कर रहे थे जिस तरह से चीजों को सुन रहे थे समझ रहे थे और मैं questions पूछ रहा था ये में से questions पूछ रहे थे तो there was a conversation which was going on on the other hand there are some people जिन से मैं कभी कहीं मिला तो उनकी approach किया है कि मुझे सब पता है वो गर्बर हो जाती है शिक्षा की दुनिया में बहुत प्रसिद्ध कहावत है भरती अगर परंपरा में देखें तो विद्या ददाती विनिया में एक बहुत प्रसिद्ध कहतन है अगर कोई पढ़ा लिखा आदमी अपने ग्यान की वज़े से अहंकार करे तो मान लिजी कि वो पढ़ा लिखा नहीं है पढ़ाई उसके दिमाग पर हावी हो गई है अभी उसको अंदाजा नहीं है कि कुल संसार के ग्यान में उसकी हिस्सेदारी डेसिमल में भी नहीं है और जिसको ये पता है कि मेरे ग्यान बहुत करना वो विनम रही रहेगा और इसलिए जो बड़े प्रोफेसर से अगर आप कर भी सुनेंगे मैं जानता हूँ मैं युनिवर्सिटी में जब पढ़ता था सबसे बड़े प्रोफेसर क्या बोलते थे कि मैं इस विशे का विद्यार थी कभी नहीं बोलते थे कि मैं प्रोफेसर हूँ इतना साहस किसी में कैसे कि मैं प्रोफेसर हूँ अरे आप जिन्दगी बर स्टुडेन बने रहेंगे तो ही काफी है उससे बड़ी बात तो सोचने भी नहीं चाहिए बहुत बड़ी बात कर दो मतलब कि एजुकेशन का गोल आपको प्रोफेसर बनाना नहीं है आपको स्टूडेन बनाना है अगर सर की बात कोई आगे एक्स्टेंड किया जाए एक लाइफ लॉंग स्टूडेन कि आप सीखते चले जा रहे हो सबसे जिस से मिल रहे हो लोगों से सीख रहे हो सिचुएशन से सीख रहे हो अपनी लाइफ के अच्छे एक्स्पिरिंस से सीख रहे हो बुरे से सीख रहे हो जैसे मैंने देखा है जब भी यहाँ पर कोई क्वेशन पूछते है सबके क्वेशन एक ही होते है कि life में बहुत सारे circumstances आते हैं जहां पर मतलब हमें यह लगता है बहुत सारे negative thoughts आते हैं कि मतलब आगे कैसे बढ़े how to get rid of fear of failure sir कैसे हम इसको handle करें अगर हम कुछ किसी चीज को सुरू करना चाहते हैं sir तो हमारे दिमाग में बहुत सारे negative thoughts आते हैं हो पाएगा नहीं हो पाएगा बहुत तरह के negative questions आते रहते हैं sir तो इसको क्या से handle करना है sir situation को fear of failure थोड़ा सा ठीक भी है यह हमें रोकता है उन दिशाओं में जाने से जहां में जाना भी नहीं चाहिए जैसे मानली जी मैं सोच हूँ कि मैं football player बन जाओं मुझे पता कि नहीं बन पाऊंगा मेरी fitness वैसे नहीं है तो मुझे यह fear रोक लेगा ठीक बात है यह ज़रूरी नहीं है कि आप दुनिया में हर चीज के लिए ठीक हो हर किसी का एक package है हर किसी का जो attributes है या virtues है उन सब एक package है we can be good at few things we can be best at maybe one thing we cannot be best at everything तो यह बहुत जरूरी है कि अपने aptitude को देखके हम selection करें कि मैं कहा जाना चाहिए अगर selection कर लिया है तो फिर fear of failure होने की बजाए यह है कि या तो आप जो competition उस पर ज्यादा focus कर रहे है अपने strength पर कम focus कर रहे है मेरे ख्याल से strength पर focus करना कुछ अच्छे लोगों की company में रहना जो थोड़ा सब motivate करते हूं अच्छे दोस्त हूं लगातार मन्हुष टैप की बात ना करते हूं ऐसे लोगों के साथ रहना कुछ recreational activities उससे बाहर निकल के थोड़ा खेलना कूधना मैंना physically fit रहना वो सब रहेगा तो hormones जो हमारे दिमाग में आते हैं उससे physical activities जो endorphins वेगरा है happy hormones है dopamine में वेगरा है वो release होते रहें तो हम वैसे में बहुत fear से बचे रहते हैं और रंत में मेरा तरीका ये है कि अगर मैं कुछ नहीं करूंगा तो fail होना ताय है करूंगा तो chance है कि fail होनगा या पास हो जाऊंगा तो नहीं करने में तो ताय है कि fail हो गया तो क्यों नए बचांस लेते हैं और एक जगा फेल होंगा तो ताय मान के चलिए कि दूसरी जगा मेरे फेल होने के चांस कम होगा क्योंकि मुझे एक experience है प्रयास करने का और फेल होने का और वो experience किसी ना किसी quantity में हर फेल में काम आता है maturity अपके अंदर आती है और मैं एक share अक्सर use करता हूँ बहुत प्रिया share मुझे है और मुझे सच में लगता है कि जिन्दगी को जीना बहुत आसान काम है मुश्किल काम नहीं है असली बात है कि आप प्रयोग करें कोशिश करें और हार जाएं तो दूसरी कोशिश करें और मैं इसलिए एक क्लाइन हमेशा बोलता हूँ क्यों डरें जिन्दगी में क्या होगा कुछ न होगा तो तजर्वा होगा मुझे भी सर के जरसे मॉटिवेशनल स्पीकर बनना है सर पर मैं यह सोचती हूँ कि अगर मैं वीडियो बनाऊंगी कंटेंट बनाऊंगी तो सदीब सर को छोड़के या फिर बहुत बड़े बड़े मॉटिवेशनल स्पीकर से उनको छोड़के मुझे देखेगा कौन मतलब यह मेरे अंदर थोट्स आते हैं कि अभी मेरा मैं 19 यह हूँ तो मैं जब वीडियो कंटेंट बनाऊंगी तो मैं कुछ मुझे ऐसा मेरे अंदर यह थोट है कि मैं कोई बड़ी बड़ा आद भी नहीं हूँ तो मैं यह वीडियो कैसे डाल सकती हूँ लोग क्या सोचेंगे कि मतलब यह तो खुद कुछ नहीं है और लोगों को मौटिवेट कर रहा है ऐसा मेरे अंदर थोट आता है पहले यह तो कुछ कर लिजिए जिन्दगी में उसके बड़ मौटिवेट कर लिजिए और नहीं तो मौटिवेशन है को जोड़ी साइंस है सा पर बात किजिए शुरू में तो जब इन्होने भी शुरू किया होगा कहा शुरू में लुक जानते होंगे बड़ी लंबे स्टागल होती है किसी भी फील्ड में इतनी लंबे स्टागल है देखिए जो आदमी सफल है आप यह जो हमारा वरतमान है यह ऐसे ही नहीं बन गया हर सफल आदमी का एक बहुत लंबा अतीत होता है जिस पर नजर किसी की नहीं होती है और बशीर बद्र ने एक बड़ी गहरी बात कही थी ये फूल मुझे कोई विरासत में मिले हैं तुमने मेरा काटो भरा बिस्तर नहीं देखा कितने सां तक ये लहु-दूहान हुए होंगे रोज छिला होगा शरीर तब जाके लोगोंने पहचानना शुरू किया होगा लगतर काम करने से जिसको कॉंसेस्जिंसी कहتे हैं परजीवरन्स कहते हैं बात बनती है आप की भी बनेगी मैं तो कई एसे लोगों को जानतो जिन्हों ने कम scratch से शुरू किया और उसके बाद हो टॉप पे पहुंचे आपने अपनी question में दो बाते टच करी एक कि आपको motivational speaker बनना है एक है कि fear of failure है एक तो यह fear of failure को हटाईए अगर आपको motivational speaker बनना है तो अपने mindset को रखिए experimental mindset आप यह समझे लाइफ is like an experiment एक scientist का mind कैसा होता है वो यह थोड़े जा सूचता है कि मैंने यह experiment किया यह fail हो गया तो क्या होगा उसको पता है failure is the part of success जब तक 20-30 बार, 50 बार, 100 बार कोई experiment fail नहीं हुआ इसका मतलब वो कुछ नया try नहीं कर रहा इसका मतलब वो तो repeat कर रहा है जैसे school में बच्चे करते हैं laboratory में कि book में देखा बस उसको copy किया तो दोनों में फर्क हो गया ना एक है कुछ नया discover करना, कुछ नया create करना एक है जो create हो चुका है उसको repeat करना तो you are talking about becoming a motivational speaker तो अगर आप मेरे जैसे बनेंगे तो कोई क्यों देखेगा आपको आपको तो अपने जैसा बनना पड़ेगा तो अब उसमें क्या करना पड़ेगा अब आपको क्या पता कि आपके अंदर ऐसा क्या है जिसको लोग देखना चाहें उसके लिए तो experiment करना पड़ेगा try करना पड़ेगा एक तरह से आप वीडियो बना के डालोगे कोई नहीं देखेगा दूसरी तरह से बना के डालोगे कोई नहीं देखेगा फिर तीसरी तरह से पिर चौती तरह से हो सकता है छे महीने बाद एक साल बाद, दो साल बाद जा करके कहीं थोड़ा सा कुछ ऐसा क्लिक हो जाए जो हो सकता है, आपको लग रहा था कि शाहिद ये नहीं होगा और वो क्लिक हो जाए बट ये सब होता उसी के साथ में जो कुछ कर रहा होता है जो कुछ ट्राइ करता है जैसे ट्राइ करोगे तो हो सकता है, हो जाए नहीं करोगे तो पक्का है, नहीं होगा जैसा भी सर ने थोड़ देर पहले कहा था अंची सोमत सर यहाँ पर आने के लिए कर दो कर दो कर दो कर दो होता है